हेलो दोस्तों, ये कहानी एक ऐसे हरामी लौंडे की है जो अपने स्कूल टीचर के साथ दबा दबा कर संभोग करता है और ये लौंडा मैडम की खुशबू को काफ़ी दूर से भी पहचान लेता है और ये लौंडा मैडम की झील में डुबकी लगाता रहता है। जब ये बात मैडम के हस्बैंड को पता चलेगी तो क्या होगा। तो कहानी की शुरुआत में हम इसी स्कूल के कुछ लड़कों को देखते हैं और साथ ही कुछ ठरकी लौंडियों को भी देखते हैं जो बस लौंडों से सेटिंगबाजी करने के लिए तड़पती रहती हैं। लेकिन उन लौंडियों को छोड़कर सभी स्कूल के लड़के आई नई मैडम के दीवाने थे। उसके क्लास में आते ही बच्चे एक दूसरे के कानों में मैडम को लपेटने का प्लान बनाते थे। मैडम की बात कोई भी नहीं सुनता था क्योंकि सभी लड़के उसको ज़ोरदार रगड़ना चाहते थे। यहाँ मैडम भी इनकी हरकतों को अच्छे से समझ रही थी कि ये लोग मेरी झील का पानी पीना चाहते हैं, लेकिन एक लड़के को छोड़कर सभी लौंडे फुस हो जाते हैं। उस लौंडे का नाम जस्टिन होता है। जस्टिन मैडम के पिछवाड़े को घूरता रहता है और मैडम के बारे में हॉट स्टोरी लिखकर पूरी क्लास में बांटता है। लेकिन मैडम तो एक ही झटके में पहचान जाती है कि ये सभी लड़के कुछ तो गड़बड़ करने में लगे हैं और मैडम जस्टिन को पकड़ लेती है और क्लास में एंड में उससे पूछती है कि तुम ये सब मेरे बारे में सोचते हो, तुम कितने गंदे लड़के हो। अब ये सब सुनकर जस्टिन की नज़रें मैडम से नहीं मिल पाती तो वो मैडम सज़ा के तौर पर उसे पूरी क्लास साफ करने की सज़ा देती है। और जब जस्टिन ये सब कर रहा होता है तो वो सफाई से ज़्यादा मैडम के पिछवाड़े को ताड़ने में लगा होता है। तो मैडम भी समझ जाती है कि ये मेरा बक्सा देख देख के मज़े ले रहा है, तो मैडम उसे वहाँ से घर जाने को बोल देती है। इसके बाद शाम को हम देखते हैं कि जस्टिन एक थिएटर में वेटर का काम करता है। अब अगले दिन जब वो स्कूल जाता है तो मैडम उसके आसपास ही घूमती रहती है, जिससे वो थोड़ा अजीब सा फील करता है। यहाँ हमें साफ साफ पता चलता है कि मैडम जानबूझकर जस्टिन के पीछे डोल रही है। इसके बाद जब जस्टिन अपनी जॉब से वापस घर आता है तो वो एक लौंडिया लेस्बो को देखता है जो उसके पड़ोस में ही रहती है, जो जस्टिन को बहुत पसंद करती है और उसे हर एक वो चीज़ करना चाहती है जो एक आदर्श गर्लफ्रेंड अपने बॉयफ्रेंड से चाहती है। लेकिन जस्टिन उसे घंटा भाव नहीं देता, इसलिए वो उसे इग्नोर करता रहता है क्योंकि उसके आसपास बस मैडम की खुशबू थी। वो घंटों घंटों स्कूल में मैडम को देख देख के ताड़ता रहता है। मैडम भी उसे ऐसे भाव दे रही थी कि जैसे उसे अपना पिटारा जस्टिन के नाम कर दिया हो। अगले दिन जब क्लास में कोई नहीं होता तो मैडम से बहुत सारे सवाल पूछता है, जिसके जवाब में मैडम भी बड़े मज़े से हंस हंस के दे रही थी। और इसी मौके का फ़ायदा उठाकर जब वो कुछ किताबों को उसके पास रखने जाता है तो वो मैडम की खुशबू से मनमोहक हो जाता है और मैडम भी उसे पूरा महसूस करती है। इन दोनों के दिल और दिमाग में बहुत कुछ चल रहा था। इस सीन के बाद से वो दोनों एक दूसरे की खुशबू को सूंघ कर ही खुश हो जाते हैं। स्कूल में, प्लेग्राउंड में और कभी कभी तो जस्टिन मैडम के घर भी उसे ताड़ने चला जाता था। अब मैडम भी पूरी तरह समझ जाती है कि ये मेरे झील के पानी को चखना चाह रहा है, इसलिए वो भी इसकी तरफ खिंचती जा रही थी। अगले दिन जब स्कूल में मैडम कुछ सामान ऊपर ले जा रही थी तो उसके पीछे जस्टिन भी जाने लगता है। जब मैडम उसे अपने पीछे देखती है तो वो उसे कुछ नहीं बोलती।
बोलती भी कैसे, प्यास तो मैडम को भी लगी थी। धीरे धीरे ये दोनों ऊपर चले जाते हैं और जब जस्टिन मैडम से मिलने ही वाला था कि तभी वहाँ पर कुछ टीचर आ जाते हैं, जिससे इनके अरमान यहीं पर ख़त्म हो जाते हैं। अब मैडम के भाव देने से जस्टिन पागल सा हो जाता है। वो मैडम की हर एक चीज़ को छूने चूमने सूंघने लगता है। मैडम भी उसे पूरा भाव यानी मुस्कुरा के यही कह रही है, आओ बाबू पानी निकाल दो। अब धीरे धीरे जस्टिन मैडम का इतना दीवाना हो जाता है कि मैडम जहाँ जहाँ जिस चेयर पर बैठती थी वहाँ पर जस्टिन उन कुर्सियों को सूंघता रहता था। अब एक दिन उसे ये सब करते हुए उसके दोस्त भी देख लेते हैं तो वो उससे पूछते हैं तू ये क्या कर रहा है, तो जस्टिन कुछ बहाना बनाकर बातों को घुमा देता है। एक दिन जब जंग में सभी प्लेन उड़ने के लिए रेडी हो रहे थे तो सभी स्कूल के लड़के बाहर आ जाते हैं और इसी मौके का फ़ायदा उठाकर जस्टिन सीधा अपनी साइकिल लेकर मैडम के घर निकल जाता है। और अब अंदर जाने में उसकी फटके हाथ में आ रही थी कि क्या होगा, लेकिन मैडम जैसे ही गेट खोलती है वो पूरी मनमोहक हो जाती है, क्योंकि आज बैल खुद चलते चलते उसे सींग मारने आया है। अब मैडम जरा सी भी देर नहीं करती और उसे अंदर बुला लेती है और फिर दोनों वो सब करते हैं जो ये काफ़ी दिनों से चाह रहे थे, यानी कि झील के पानी में नहाते हैं और बहुत सारी बातें करते हैं। यहाँ मैडम जस्टिन से ये भी कहती है कि तुम मेरे घर रोज़ मत आना, क्योंकि मैं शादीशुदा औरत हूँ, मेरा पति किसी भी टाइम यहाँ पर आ जाता है, इसलिए तुम तभी आना जब मैं तुम्हें बुलाऊँ। यहाँ जस्टिन को मैडम की बातों से कोई दिक्कत नहीं होती, उसे तो बस मैडम की झील का पानी पीना था। अब ये सिलसिला घपाघप चालू रहता है, लेकिन एक दिन मैडम से गलती हो जाती है। वो जस्टिन को बुला तो लेती है, लेकिन कुछ ही देर में उसका पति फ्रैंक के घर पर आ जाता है और वो जस्टिन को देख लेता है, पर वो उसे कुछ नहीं कहता। उसे लगता है कि ये मैडम का स्टूडेंट है, भला ये क्या करेगा। वहीं मैडम को लगता है कि फ्रैंक को सब कुछ पता चल गया है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता, जिससे मैडम बावड़ी हो जाती है, क्योंकि जब एक बार चरम सुख की प्राप्ति हो जाती है तो मैडम फिर नहीं रुकती। अब जब भी इन दोनों को मौका मिलता है ये रगड़ा रगड़े की कोई कसर नहीं छोड़ते और धीरे धीरे और करीब आते चले जाते हैं। क्लास के टाइम ये बस मुस्कुरा के एक दूसरे को इशारे करते रहते हैं, लेकिन जस्टिन मैडम का इतना दीवाना हो रखा था कि इसे अब अकेले नींद भी नहीं आती थी, तो इसीलिए वो सीधा मैडम के घर चला जाता है, क्योंकि उसे लगता है कि आज फ्रैंक घर पर नहीं होगा। लेकिन वो उस रात घर पर ही होता है और उसे देख लेता है। पर जस्टिन की किस्मत अच्छी होती है कि फ्रैंक नींद में होता है, इसलिए वो उसे नहीं देख पाता और इसी मौके का फ़ायदा उठाकर वो वहाँ से भाग जाता है। अब इसके कुछ दिनों के बाद मैडम का बर्थडे होता है, तो जस्टिन उसके लिए गिफ्ट लेकर उसके घर आता है, जहां एक बार फिर से उसकी मुलाकात फ्रैंक से हो जाती है। फ्रैंक उसे अभी भी कुछ नहीं कहता क्योंकि इसे उनके अफेयर के बारे में कुछ भी पता नहीं होता, लेकिन यहाँ दोनों एक दूसरे से बातें करना शुरू कर देते हैं, जिससे इनकी दोस्ती अच्छी होने लगती है। ऐसे ही एक दिन जब फ्रैंक घर पर आता है तो उसे फिर से जस्टिन घर पर ही मिलता है। वो दोनों फिर से बातें करते हैं। यहाँ जस्टिन को लगता है कि फ्रैंक एक अच्छा इंसान है, उसकी अपनी बीवी से इसलिए नहीं बनती होगी क्योंकि वो शराब पीता है, इसलिए वो हमेशा उससे दूर रहती है। ऐसे ही एक दिन जस्टिन मैडम के घर शर्टलेस होता है तो तभी वहाँ पर फ्रैंक भी आ जाता है, जिसे देखकर जस्टिन की फट जाती है। तो फ्रैंक कहता है घबरा मत बेटे, मुझे तेरे और अपनी वाइफ के अफेयर्स के बारे में पता है। जब जस्टिन इस बारे में उसे सफाई देने की कोशिश करता है तो फ्रैंक उसे सफाई देने से मना कर देता है और अपनी बीती कहानी को बताने लगता है कि कैसे वो शादीशुदा होने के बाद भी किसी दूसरी लड़कियों के साथ सोता था और मज़े करता था। जब ये बात मैडम को पता चली तब से लेकर अब तक वो मुझसे सीधे मुंह बात नहीं करती और उस दिन से लेकर आज तक मैंने उसे कभी ना तो रोका है और ना ही टोका है। एक रात लेसवो जो जस्टिन को बहुत प्यार करती है वो उसे एक रूम में ले जाती है और तुरंत कपड़े उतार देती है, लेकिन इसके बावजूद भी जस्टिन उसे घंटा भाव नहीं देता क्योंकि ये बस मैडम पर ही फिदा था। तो लेसवो रोकर वहाँ से भाग जाती है। अब एक रात जस्टिन फ्रैंक से मिलता है जो दबा के दारू पी रहा था क्योंकि उसका बिजनेस अमेरिका में होने वाले दंगों के कारण पूरी तरह से ठप हो गया था। तो जस्टिन उसे समझाता है कि तुम कोई और काम कर लो, लेकिन ये दारूबाजी मत करो, ये तुम्हारा जीवन ख़त्म कर देगी। और ये सारी बात दूर खड़ी मैडम भी सुन रही थी जो उसकी बातों से बहुत खुश होती है और उसे अपने पास बुलाती है। अब ये सब देखकर जस्टिन सोच में पड़ जाता है। वो सोचता है कि मैं कहीं फ्रैंक को धोखा तो नहीं दे रहा, क्योंकि उसकी फ्रैंक के साथ एक अच्छी दोस्ती हो गई थी, इसलिए वो मैडम के पास नहीं जाता और अपने घर चला जाता है, जिससे मैडम गुस्सा हो जाती है। अगले दिन स्कूल में भी जस्टिन मैडम से बात नहीं करता और ये बात मैडम को मन ही मन खा रही थी। वो बहुत कोशिश करती है कि जस्टिन इसके करीब आ सके, लेकिन जस्टिन ऐसा नहीं करता। वो वहाँ से सीधा घर चला जाता है। वहीं मैडम की मौत का कुआं पानी मांग रहा था। वो पूरी तरह बावली हो जाती है और फैसला करती है कि वो जस्टिन से मिलने थिएटर में जाएगी जहाँ वो काम करता है और उसकी मुलाकात भी होती है, लेकिन अब पहले जैसा कुछ भी नहीं होता। इसके बाद जस्टिन ये रिश्ता ख़त्म करने के लिए मैडम के घर जाता है, जहां मैडम शराब के नशे में झूम रही थी और अपने आप को चोट पहुंचाने लगती है, इसलिए जस्टिन वहां पर कुछ नहीं करता। उस दिन के बाद जब सभी लड़के स्कूल में होते हैं तो मैडम जस्टिन को बताती है कि तुम फेल हो गए हो। वो समझ जाता है कि मैडम ऐसा क्यों कर रही है। वो मैडम से बात करने की कोशिश करता है, लेकिन मैडम उसकी कोई बात नहीं सुनती। वो चाहती थी कि वो उसके साथ वैसे ही रहे जैसे पहले रहता था। यहाँ जस्टिन अब इस गलती को दोबारा नहीं दोहराना चाहता था। इस वजह से जस्टिन पूरी तरह से टूट जाता है। वो घंटों घंटों तक थिएटर में बैठकर सोता रहता था। कुछ दिनों के बाद स्कूल में रिजल्ट सेरेमनी होती है, जहां पर सभी बच्चों का रिजल्ट दिया जा रहा होता है और जब जस्टिन की बारी आती है तो वो सभी के सामने मैडम को अपना बुर्ज खलीफा दिखा देता है, जिससे मैडम बहुत शर्मिंदा हो जाती है और बिना रिजल्ट लिए वो वहाँ से चला जाता है। लेकिन इस हरकत से मैडम बहुत परेशान हो जाती है और उसकी पूरी स्कूल में बेइज्जती हो जाती है और यहीं पर यह मूवी ख़त्म हो जाती है। I hope आपको एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।